Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number thirty one for class six, विषय विज्ञान है। और ये worksheet आपके लिए सेकेंड नवंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet स्टूडेंट्स उसमें हम पौधों के बारे में आगे जो है कंटिन्यू करते हुए आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए आज की worksheet में क्या दिया गया है। जड़, सभी बच्चे जानते हैं जड़ क्या है। जड़ जो है जमीन से नीचे जो उपस्थित भाग होता है, जमीन के नीचे वाला हिस्सा होता है। किसी पौधे में जड़ मिट्टी के अंदर जो है उपस्थित होती हैं। पौधों में जड़ तंत्र दो प्रकार का होता है, एक होती है मूसला जड़ें और एक होता है रेशेदार जड़ें। ठीक है, कितने प्रकार का है बच्चों? दो प्रकार का, मूसला जड़ और एवं रेशेदार जड़। अब देखिए खुले मैदान में जाइए और कुछ खरपतवार पौधों को मिट्टी से खोद कर निकालिए। आपको मैदान में जाना है। खरपतवार क्या होती हैं? जो पौधे ऐसे ही जो है ज़मीन में अपने आप उग जाते हैं उनको खरपतवार पौधे कहा जाता है। उनको आपको खुरपी लेकर और मिट्टी के अंदर से खोद कर निकालना है, यानी उनके जड़ें जो है वो टूटनी नहीं चाहिए। इस बात का आपको खासा ध्यान रखना है। ठीक है, अब आपको बताना है कि क्या जो है घास आसानी से निकली। ठीक है, तो आपको यही बताना है कि जो घास है क्या आप उसको एकदम बहुत ही आसानी से निकाल पाए, ये आपको बताना है हाँ या नहीं। तो आप देखोगे कि घास जो है वो आसानी से नहीं निकलती है। यदि आपने नहीं कहा है तो आपने ठीक कहा, ये आसानी से नहीं निकलती हैं। ठीक है ना, क्योंकि जड़ें जो है वो मिट्टी को एकदम पकड़ के रखती हैं, जिसके कारण ये आसानी से नहीं निकलती। अब हम एक्टिविटी दो करेंगे। इसमें क्या दिया गया है, तीन या चार चने के बीजों को गीली रुई में रखिए। जो काला चना होता है जिसके स्प्राउट्स बनते हैं, है ना, उसको जो है आपको क्या करना है, उसको गीली रुई में उसको रखना है और पानी डालकर रुई को हमेशा नम रखिए। तीन चार दिन तक जो है आपको रुई के अंदर चने के बीजों को डाल के और उस रुई के अंदर पानी ऊपर जो है पानी उसको छिड़कते रहना है जब भी वो लगे कि आपको सूखने वाली है, यानी उसको आपको नम रखना है जब तक कि बीज अंकुरित होकर नवोद्भिद नहीं बन जाए। एक सप्ताह बाद उन्हें खींचकर रुई से बाहर निकालने का प्रयास कीजिए। फिर आपको क्या करना है, जब आपको लगे कि वो अच्छे से जो है अंकुरित हो गए हैं, नवोद्भिद उनके अंदर आ गए हैं, तो आपको क्या करना है, आपको उनको खींचकर बाहर निकालने की कोशिश करनी है। ठीक है, क्या आप जड़ों को रुई से आसानी से निकाल सकते हैं? तो अब आपको देखना है कि क्या आप जो है अच्छे से उसके अंदर से क्या आप उनको निकाल पाए रुई से। ठीक है, तो आप कहेंगे नहीं, क्योंकि उसके अंदर जो रुई होती है ना, उसके अंदर जड़ें जो हैं वो अच्छे से उसके अंदर फंस जाती हैं, जिसके कारण आप उसके अंदर से आसानी से नहीं निकाल पाओगे। क्लियर है?
तो इसमें भी आपका आंसर यही हो जाएगा कि नहीं, हम उनको अच्छे से नहीं निकाल पाए। तो जड़ों को रुई से निकालना आसान नहीं है। ठीक है, इसका अर्थ है कि जड़ें पौधों को मिट्टी से मजबूती से जकड़े रखती हैं और इन्हें मिट्टी में पौधों का स्थिरक कहा जाता है। यानी स्थिरक का मतलब क्या होता है? स्थिर रखने वाला, पौधों को टिका कर रखने वाला। वो कौन है? वो जड़ें हैं। सोचिए अगर पेड़ की जड़ ना हो तो क्या उसको आप ऐसे सीधा खड़ा रख सकते हो? इतने पतले पतले पौधों को बिल्कुल नहीं रख सकते। इवन वो पौधे जिनका तना मोटा नहीं है वो तो बिल्कुल खड़े ही नहीं हो सकते, लेकिन जड़ें जो है वो उसको बिल्कुल सीधा रखती हैं। ठीक है, अब देखिए जो जड़ें हैं बच्चों वो दो प्रकार की हैं, एक होती है मूसला जड़ और एक होती है रेशेदार जड़। मूसला जड़ में उदाहरण रहेगा जैसे सेम है, आम है, और रेशेदार जड़ जो है कौन सी रहेंगी? रेशेदार जड़ रहेंगी जैसे गेहूं है और मक्का है। ठीक है, तो ये जो है इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। अब हम इसके बारे में आगे समझेंगे, उससे पहले हम एक गतिविधि फिर से कर लेते हैं। क्रियाकलाप है, किसी खुले मैदान में से एक जैसे दो खरपतवार लीजिए, ध्यान रखिए कि इनकी जड़ों को कोई नुकसान ना हो। तो आपको जो है खर, खरपतवार निकालनी है जड़ों के साथ, जड़ों में कोई नुकसान नहीं होना चाहिए। खरपतवार के एक पौधे को गमले ए में मिट्टी डालकर लगा दीजिए और दूसरे पौधे की जड़ों को काटकर दूसरे गमले बी में लगा दीजिए। इसमें तो जो है जड़ों के साथ गमले में लगाना है और इसमें जड़ों के बिना गमले में लगा देना है। इसमें नियमित रूप से जल एक सप्ताह के बाद जो है इनमें नियमित रूप से जल दीजिए और एक सप्ताह के बाद आपको इन पौधों को देखना है क्या दोनों पौधे स्वस्थ हैं। तो बच्चों दोनों पौधे बिल्कुल जो है स्वस्थ नहीं होंगे। दोनों पौधे में नियमित रूप से जल दिया गया, परंतु देखा गया जिस पौधे की जड़ें नहीं थी वह पौधा सूख गया। यानी जड़ें पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का काम करती हैं। यानी ये जो पौधा है जिसके अंदर जड़ें नहीं हैं, ये पौधा क्या होगा? ये पौधा सूख जाएगा। ठीक है, ये पौधा क्या हो जाएगा बच्चों? ये पौधा सूख जाएगा और ये पौधा जो है हरा रहेगा। तो इससे ये जो है प्रमाणित होता है कि जो जड़ें हैं वो पानी को एक जगह से दूसरी जगह पर क्या करती हैं? स्थानांतरण का काम करती हैं, पानी पहुंचाती हैं। अब हम बात करेंगे मूसला जड़ें की और रेशेदार जड़ों की। मूसला जड़ क्या होती है? यह मुख्य जड़ है जिनमें जड़ों की शाखाएं निकलती हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, मूसला जड़ों में इसके अंदर एक जो है जड़ मुख्य होती है और बाकी जो है उसकी इसी के मेन मुख्य है और छोटी छोटी बस हल्की हल्की जड़ें जो है वो निकल आती हैं। मुख्य जड़ मिट्टी में गहराई में उगती है, जैसे सेम है, आम है। और जो मूसला जड़ें होती हैं उनकी पौधों की पत्तियों का शिराविन्यास जालिका रूपी होता है। हमने पहले की worksheet में शिराविन्यास के बारे में पढ़ा था। तो ये जो शिराविन्यास होता है ये जो है कैसा होता है? ये जालिका रूपी शिराविन्यास होता है। क्लियर है? तो जिस पत्तियों में जालिका रूपी शिराविन्यास होता है उसकी जड़ें मूसला जड़ें होती हैं। मूसला जड़ें यानी उसके अंदर एक जो जड़ है वो मेन जड़ होती है, बाकी उसके अंदर फिर छोटे मोटे जो है रोए निकल आते हैं। ठीक है, तो ये जो जड़ होती है ये जो है मूसला जड़ है और इस जो पौधा होगा उसकी पत्तियां इस तरह से जालिका शिराविन्यास उसके अंदर होता है।
अब बात करते हैं हम रेशेदार जड़ों की। तो रेशेदार जो जड़ें हैं, तने के आधार से निकलने वाली जड़ों का गुच्छा होता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि इस तरह से आधार से बहुत सारे गुच्छे के रूप में ऐसे जड़ें निकलती हैं। ठीक है, जड़ों का गुच्छा पतला और रेशेदार होता है, जैसे गेहूं, मक्का आदि इसके उदाहरण रहेंगे। रेशेदार जड़ वाले पौधों की पत्तियों का शिरा विन्यास जो है वो कैसा होता है? समांतर होता है। ऐसे जो है इसका शिरा विन्यास होता है, ये वाला। ठीक है, तो इसका शिराविन्यास कैसा होगा? शिराविन्यास समांतर होता है रेशेदार जड़ों का। तो आप याद रखेंगे, जिन पत्तियों में शिराविन्यास समांतर होता है उसकी जड़ें रेशेदार होती हैं, और जिनमें जो शिराविन्यास जालिका रूपी होता है उनमें जड़ें मूसला जड़ें होती हैं। ठीक है, आइए अब हम इनके प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। कुछ प्रश्न आपको दिए गए हैं। पहला है, जड़ों के क्या कार्य हैं? तो जड़ों के कार्य आपको लिखने हैं स्टूडेंट्स। तो जड़ों के कार्य देखिए क्या हो जाएंगे, यहाँ से आप इसका आंसर लिख लेंगे। ये मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है, जूम कर देती हूँ मैं, आप आसानी से देख पाओगे। जड़ें मिट्टी से जल का अवशोषण करती हैं, ये पहला पॉइंट लिख दीजिए। दूसरा, जड़ें पौधों को मिट्टी में मजबूती से जकड़े रखती हैं। तो ये दो पॉइंट जो है आप इसके आंसर में लिख देंगे। प्रश्न एक का जो है आपका ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए वीडियो पॉज करके कर लीजिए कीजिए ताकि आपको आसानी से जो है आप लिख पाओ। उसके बाद सेकंड देखिए, मूसला जड़ और रेशेदार जड़ों में आपको अंतर लिखना है। तो बहुत ही आसान आपको दिया गया है, ये देखिए यही क्वेश्चन आपका सेकंड क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा। मूसला जड़ और रेशेदार जड़ों में अंतर आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, तो ये जड़ें मूसला जड़ें और रेशेदार जड़ें, तो ये आंसर आपको लिख देना है। ऑलरेडी हम समझ चुके हैं, कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। प्रश्न तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। किसी पौधे में जड़ें मिट्टी के अंदर का उपस्थित भाग है, मिट्टी के अंदर जो उपस्थित भाग है वो क्या होती हैं? जड़ होती हैं। तो इसमें आ जाएगा उपस्थित। पौधों में डैश प्रकार की जड़ें होती हैं, पौधों में दो प्रकार की जड़ें होती हैं। सी जो रिक्त स्थान दिया गया है, जिन पौधों की पत्तियों में जालिका रूपी शिराविन्यास होता है उन्हें मूसला जड़ें कहते हैं। क्या कहेंगे उन्हें हम? मूसला जड़ें कहेंगे। ठीक है, डी है, रेशेदार जड़ वाले पौधों की पत्तियों का शिराविन्यास समांतर होता है। तो जो जड़ें रेशेदार होती हैं उनकी पौधों की पत्तियों का शिराविन्यास कैसा होता है? वो समांतर होता है। ठीक है, तो ये आप इसका आंसर कर लेंगे। तो ये थी आपकी आज की साइंस की worksheet. आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। फिर भी कोई भी डाउट है तो आप प्यारे बच्चों पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.